तो अब देखते हैं कि ऑफिशियल ईमेल एड्रेस, यानी कि अगर आप स्टूडेंट है किसी एक university के, वो पाकिस्तानी university है या पाकिस्तान से बाहर कोई भी university है, आपको एक ईमेल मिलता है, आपको नहीं पता, आपके सिर्फ उस ईमेल की डोमेन होने से, यानी कि एट द रेट ऑफ जो आपका ईमेल का नाम है उसका होने से आपको काफ़ी benefits होते हैं। उन benefits को अगर मैं यहाँ पे एनलिस्ट करूँ तो सबसे पहला बेनिफिट ये है कि आपको ऑनलाइन एजुकेशनल कोर्सेज की एक्सेस मिलती है, free content and streaming tools मिलते हैं, सॉफ्टवेयर्स बहुत ज़्यादा जो हैं वो फ्री में मिल जाते हैं, and then access to premium entertainment services like different kind of services, उसको फ्री में आप एक्सेस कर पाते हैं, खासतौर पे अमेजॉन प्राइम जैसी सर्विसेज को। Then access to graphic designing tools, यानी कि कैनवा और आपके पास फिग्मा के नाम से टूल है, उन्हें आप यूज़ कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। फिर a lot of other discounted products आपको मिल जाती हैं, जिसमें अडोबी का क्रिएटिव सूट है, ज़ाहिर बात है पाकिस्तान में रहते हुए तो आप डिफरेंट किस्म के वर्जन यूटिलाइज कर लेते हैं, but other than that you can supercharge other things. For example unidays के नाम से एक आईडी बनती है और ये वेस्टर्न कंट्रीज में अगर कोई स्टूडेंट हैं वो unidays को चेक करें, वहाँ पे जाके आपको बहुत ज़्यादा ब्रांड्स पे, नाइकी, एडिडास, इधर उधर के जितने भी ब्रांड्स हैं वहाँ पे डिस्काउंट ऑफर्स मिलती हैं। खासतौर पे लैपटॉप्स परचेज करने के लिए 15 टू 20% डिस्काउंट होता है, और अगर आपने मोबाइल परचेज करना है उस पर भी। फिर आप ऑटोडेस्क माया, अगर कोई माया सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं या ऑटो कैड यूज़ करते हैं, डिफरेंट किस्म के सॉफ्टवेयर, बड़े सूट्स यूज़ करते हैं, वो फ्री में मिल जाते हैं यूनिवर्सिटीज़ की वजह से। फिर गिटहब स्टूडेंट डेवलपर पैक है, अगर आपके पास स्टूडेंट आईडी है तो इस स्टूडेंट डेवलपर पैक में तकरीबन पचास हज़ार डॉलर के रिसोर्सेज फ्री में अवेलेबल होते हैं स्टूडेंट्स को। Then Microsoft Azure for students which is free. Then Student Beans is another website जहाँ पे स्टूडेंट डिस्काउंट बहुत ज़्यादा चीज़ों पे मिलते हैं, specifically for softwares and tools. And then आपके पास ऑफिस 365 एजुकेशनल पैकेज university के थ्रू भी आपको मिलता है, otherwise you can also have if you have a student ID. और फिर benefits, there are many other benefits like Figma एक सॉफ्टवेयर है, यूआई डिज़ाइन के लिए होता है, आप इसको भी यूटिलाइज कर सकते हैं। एप्पल की प्रोडक्ट, सारी बात है, आप में से काफ़ी लोग इस चीज़ के लिए भी सोच रहे होंगे कि एप्पल को परचेज करना है। And if you have a student email, unidays पे जाएं, वहाँ पे एप्पल का 5 टू 10% डिस्काउंट अवेलेबल होता है for students only, so you can buy this product from there. ये मार्केटिंग कोई नहीं है, सिर्फ आपको benefits बता रहा हूँ कि अगर आपके पास स्टूडेंट ईमेल है तो उसको कैसे यूटिलाइज करना है।